गावा के तिलहावा वो हरीजन टोला में पानी की घोड समस्या, नदी के सोत और चुआ खोद कर प्यास बुझा रहे हैं लोग गावा गिर्डी, एक और जहां केंद्रवो राज्य सरकार हर घर नल जल योजना के तैट सभी लोगों को शुद्ध जलापूर्ती मुहेया कराने के लिए कई योजना चला रही है लेकिन गावा प्रखन में इसका कोई खास असर नहीं दिख रहा है गावा प्रखन के कई पंचायत के विकास से बिछडा टोला के लोग आज भी नदी के सोत और चुआ खोद कर अपनी प्यास बुझा रहे हैं बदा दे कि गावा प्रखन सिथ मंजने पंचायत के तिलहवा वो हरीजन टोला में पानी की घोर समस्या बनी हुई है न्या के लोग घर से तकरीबन दो किलमीटर दूर नदी और सोत में चुआ खोद कर अपना प्यास बुझा रहे हैं हरीजन टोला में महज दो सारवजनिक चापा नल है जो पानी के लेयर नीचे चले जाने से खराब पड़ा हुआ है और तिलावा टोला में मातर एक सारवजनिक हुआ है जिससे गंदा पानी निकलता है इससे वहां के लोगों को उक्तो टोला से दो किलमीटर दूर जाकर नदी के सोत और चुआ खोद कर पानी लाना पड़ता है ग्रामीन शीगर ही उट्तो टोला में डीप बोरिंग करवा कर्शुद जलापुर्ती बहाल करने की मांग कई है इधर कनिया अभियंता जहेंद्र भगत ने कहा कि वहां पर मिस्तिरी को भेज कर शीगर ही समस्या का समाधान किया जाएगा डिपोर्टा निशान वर्णबाल गावा गेर्डिया